आपको लाज्ट जो वीडियो थी देरा दूब की पसंद आई होगी बहुत अच्छी लगी होगी क्योंकि आइक्चुली जो सीन्स वगेरा थे पहाडों के और मौसम जस तरीके से था वहां का इतना अच्छा तो मतलब लगता है अच्छा सा लगता है कि हां बहुत अच्छा फीलिंग ही अलग होती है पॉजटिव वाइब सोती है पहाड वागेरा में जाके तो और उपर से पुजा का और था गर पे पूज़ा थी कथा थी तो वो चीज और अलग से हो जाती है कि हाम की पॉजटिव वाइब से हैं मौसम अच्छा है बारे शोरी है पाड़ों का सीन इतना अच्छा तो आप लोगों को सभी वीडियो पसंद आई होगे पसंद आई होगे तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब उन वीडियो को जरूर कीचिएगा सो गाइज फाइनली अभी हम सुपे सोट गए है और आज फाइनली आनू का डे है स्कूल जाने का वह व क्योंकि बीच में जो गया पाजाता है ना चुटियों का उसके बाद इसका स्कूल जाने का मनी नहीं करता है इसके साथ स्टार्टिंग से क्योंकि बीच में समर वेकेशन भी पड़ी थी तो उस टाइम पे भी इसने मना करा था मैं नहीं जाओंगा बहुत रोया था तो फि ठीक करा था कपड़े थे बहुत सारे दोने के लिए बूसब्द होए थे तो अभी जाएंगे आनों को स्कूल छोड़के आते हैं पहले फिर उसके बाद मैं जो है समान लेके आओंगी करवाजवत को और आगे फिर आपको दिखाते हैं सो गई आनों को स्कूल चोड़के त तो जो जो नोंने मुझे दिया कि हाँ यह यह चीज है तो ले आई हो अभी मैं आपको दिखाते हैं यह समान में लाई हो एक तो नोंने मुझे कैलेंडर दिया है और यह जो सी होती है यह उनके साथ दी है नोंने मुझे मुझे शॉप वाले ने सारा मिक्स करके मुझे मैंन अब मुझे लगाने का वैसे बहुत शॉक है कि महंदी डाक खिले ये देखो एक उन्होंने मुज़े इसके साथ ये दिया है तो ये तो हो गया मेरा समान अभी मैं चलनी लाना भी भूल गई हूँ चनी भी मुझे लानी पड़ेगी तो वो मैं भूल गई थी उन्होंने मुझे सेट के साथ नहीं दी में भी वो अलग मिलती हो तो अभी मैं छन्नी भी लानी है मुझे अभी एक दो और समान है कॉस्मेटिक वगेरा का जो मुझे चाहिए तो फिलाल तो मुझे से देखके रोड ना रहा है पता नहीं क्या हो रहा है देखो, कुछ पता ही नहीं चल रहा बिल्कुल भी तो यह फिलाल अभी समान है इसको तो मैं अब नहीं लगाऊंगी मैं सोची थी दूसरे हाथ में ऐसे गोल-गोल सा मून सा बना देते हैं फिर डॉट-उट-उट-उट कर देते हैं तो मैंने सोचा था कि इस वाले हैड में अपने वही बनाऊंगी बट इसको तो बिल्कुल नहीं लगाऊंगी क्योंकि यह वाली बिल्कुल भी नहीं खीलिए दूसरी वाली लेके आऊंगे सो गाइस फाइनली आइम आल सेट फ्रेश हो गई हूँ नहाद हो के रेडी हो गई हूँ अब जो है आनू को भी स्कूल चोड़ दिया आक्चली क्या है हमारे घर में अभी रेनोवेशन चल रही है रेनोवेशन का काम चल रहा है तो जैसे मतलब पहले तो वाइट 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 होए थे और फिर टाइल्स वगेरा न्यूडल वाई थी हमने फ्लोर में तो काफी जादा भी अभी इस टाइम पर चट पे जो है वो काम चल रहा है तो उस वज़े से भी घर में पूरा मतलब सारी चीज़े बिखरी बिखरी सी है और टाइम भी नहीं मिल पाता किसी चीज़ को करने कहीं क्योंकि जितना ही साफसफाई कर लो जब टेली डेली वाइट वाइट वश का काम हो रहा है इसा कुछ काम हो रहा है रिपेरिंग का तो हुए जाताओ घर-गंदा बार-बार तो इवनिंग के टाइम करेंगे और वैसे भी आज जादा काम करेंगे तो प्यास खौत लगेगी तो आनु का स्कूल को लेने का टाइम अभी है थोड़ा सा अदा गंटा रहता है उसको भी लेने के लिए जाओंगी स्कूल में एंड मैं तो रेडी हो गई हूं वर्ट अब देखों किती प्यास लगत अगर मुझे जादा वो हूँ आए से देखके तो मैं क्या करूंगी वह गोल्गोल से बनांकर दोनों हाथों में वह जादा बेटर रहता है दूसरी में हंदी कीप लाँगी और दोनों हात में लगा लोंगी वही गोल्गोल सा और दिन में आनू को सुलाओंगी तो क्या है इतने टाइम में रच भी जाएगी, I guess 15 to 20 minutes इनको लगते हैं रचने में, तो इतने दिर में तो वो होई जाएगी, so guys, Anu स्कूल से आ गया है, Anu हाई, say hi, हाई, इधर देखके बोलो, हाई, बोलो मैं स्कूल से आ गया हूँ, मैं आ गया हूँ, स्कूल से, शैता नहीं करके, मै इतने देखके बोलो मैं आगया हूँ, इतने दुट से यही हूँ, मैं दो जखती है, मैं फ्रेंड्स को मार के आया हूँ, तो Anu स्कूल से भी आ गया है, और अब भी घर जा रहे है, और Anu पिर घर पे जा के पहले खाना खाएगा, फिर सो जाएगा, तब तक अमा को भी थो स्कूल की विंटर की ड्रेस भी लेके आए हैं, क्योंकि अब थोड़ा बहुत थंडा स्टार्ट हो गया है डेली में तो, सुबह सुबह मॉर्निंग में जब स्कूल जाते हैं बच्चे तो उस टाइम पे जाधा थंडा रहता है, दिन में तो इस टाइम वैसे ही नॉर्मल है अच्छी लग रही है, और एक ये टीशिट भी है, फुल स्लीव की टीशिट लेके आए हैं, और फिलाल अभी गर्मियों की तो इनकी ये चल रही थी, समर्स की, अभी-अभी मैंने उतारी है, तो हाफ स्लीव की, अभी आपने देखा ही होगा, ये इनकी समर्स की है, इसके हाफ पेंट है, और ये अभी मैं विंटर्स की लेके आई हूँ, फुल स्लीव अभी पिना के भेजूंगी रिसेंट में, बट अनू की मैम ने बोला है कि अभी फिलाल हम नीचे फुल दिन के लिए जीन्स वगेरा भी इसको बेच सकते है, क्योंकि इसका जो नीचे का स्टा दिखाओ, ड्रेस दिखाओ अपनी, खड़े हो जाओ, हुड पैनो, कैप पैन के लिखाओ, दिखाओ तो, तो कुछ इस तरीके से ड्रेसे की, तो अभी आ गए हैं, और आनू को ये चीज तो हमेशा चाहिए होती है, स्कूल से आने के बाद द्रिश्वत जरूर मांगता है, कि मुझे कुछ न कुछ दो खाने के लिए कभी आइस क्रीम ले लेता है, अब समर्स में आइस क्रीम लेता था, तो अभी फिलाल ये लेके आया है, कि मुझे ये चाहिए, क्योति अब विंटर स्टार्ट होने वाली है, तो आइस क्रीम तो नहीं दिलाएंगे इसको, तो ये आटा उगून के हमने रखा है, मैं देखा है, बटूरे के लेगा, अब रखा है क्या है तड़खिया है, तीशिर्ट नीचे करो अनु, तीशिर्ट नीचे करो गद्यट बोई मैं रेडी हो चुकी हूँ और प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईएगा कि मेरा इस बर वाला हेर स्टैल जादा अच्छा था कि लास्टाइम वाले भी मैंने वीडियो डाली थी और उसका जो लिंक है वो मैं दिस्क्रिप्शन में जरूर सेंड करूंगी आ जादा बेटर कि हर बार कुछ डिफरेंट करना चाहिए ना अलग अलग ऑलग ऑसलागाई थी कर को टार को अधर कर शुक्ति करना चाहिए ना अलग अलग नहीं कि अंग जो बनाएग कि अलग आई झालो लिए तुछ आप आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजेगा शेर कर दीजेगा और सब्सक्राइब कर दीजेगा थांक यू सो मच फॉर वाचिंग मिलते हैं अगले व्लोग में